सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का चौथा वीडियो है। पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये एंड चौथा वीडियो आप देख रहे हो। सो, uh, ये वीडियो जो है एक रिक्वेस्ट पे है, मतलब कमेंट रिक्वेस्ट पे ये वीडियो है। एक second, okay so comment request पे ये वीडियो है एंड मैं आपको कमेंट भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले यार थैंक यू सो मच आप सभी को। मतलब <clears throat> सॉरी, मैंने आपको बोला था कि फोर एटी सिक्स मैंने आपको बताया था फोर एटी सिक्स सब्सक्राइबर्स है और फाइव हंड्रेड में जो है फोर्टीन सब्सक्राइबर्स बाकी हैं, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है यार फाइव हंड्रेड तो पार हो ही गया, फाइव हंड्रेड थ्री भी हो चुका है, मतलब तीन सब्सक्राइबर भी ज़्यादा हो चुके हैं। तो thank you so much five hundred subscriber के लिए। एंड इसके साथ यार एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिक्स हंड्रेड जल्दी से कर देना, और सिक्स हंड्रेड करने के लिए और कितने चाहिए, नाइन्टी सेवन सब्सक्राइबर चाहिए। तो आप जो है फाइव हंड्रेड थ्री तो हो चुका है, तो आप जो है फोर्थ कंट्रीब्यूशन यहाँ पे दे सकते हो एंड सिक्स हंड्रेड सब्सक्राइबर के लिए जो चौथा कंट्रीब्यूशन है वो आप ज़रूर से देना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है। सो, यहाँ पे ये रिक्वेस्ट देख सकते हो, इनका है tracxn Technologies पर वीडियो। तो यस, इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं tracxn Technologies के ऊपर। और उससे पहले एक और चीज़ इंपॉर्टेंट जो मैं मिस कर दिया, इन तीनों वीडियोस का ही लिंक आपको आई बटन पे मिल रहा होगा एंड इसके साथ ही वीडियो के एंड स्क्रीन पे भी आपको मिल जाएगा, जहां से चाहो आप जा करके देख सकते हो। ओके, सो अब आगे बढ़ते हैं। वीडियो जो है मैं आ, कोशिश करूंगा बहुत छोटा रखने का। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसका मार्केट कैप जो है, ठीक है, इसका मार्केट कैप नौ सौ दस करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब एक माइक्रो कैप कंपनी है। और माइक्रो कैप कंपनी, एक सेकंड मैं लिख ही देता हूँ, माइक्रो कैप कंपनी है। और माइक्रो कैप कंपनी का सीधा मतलब क्या निकलता है, अगर जाना है तो लॉन्ग टर्म में जाओ, वरना देखो भी मत इस कंपनी को, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्की कंपनी है, ठीक है। रिस्क मतलब बहुत ज़्यादा रिस्की कंपनी है, बहुत ज़्यादा। एंड जैसा रिस्क वैसा रिवॉर्ड, तो रिवॉर्ड भी बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा, बट रिस्क मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा है। किसमें काम करती है, तो इस वीडियो में हम बात क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले तो बिजनेस के बारे में, fundamentals के बारे में, टेक्निकल्स के बारे में बात करेंगे। <clears throat> सॉरी, और वीडियो जो है इसी वजह से थोड़ा लंबा हो सकता है, तो आराम से बैठ करके देखना वीडियो को, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके बिजनेस से। तो यहाँ पे देख सकते हो क्या करती है कंपनी। कंपनी जो है एक्चुअली आईटी में है, ठीक है, provides market intelligence data for private companies. और यहाँ पे कंपनी क्या करती है, देखो, companies extensive global database and customised solution and feature allow customers to source and track companies. मतलब वही कंपनी से रिलेटेड जो सर्विसेज होती है, जो सॉल्यूशंस होती है, वो कंपनी प्रोवाइड करती है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी, ठीक है। सबसे पहला, leading data intelligence company, the company ranked among top five players globally in terms of number of companies profiled offering data, private market companies, sectors, geographies. जो भी है यहाँ पे वो लिखा हुआ है कि कितने वेब डोमेन्स में है, कितने प्रोफाइल्स में है, ठीक है। तो वो चीज़ आप रीड कर सकते हो। एंड हाँ, ये टॉप फाइव में आती है, ठीक है। कंपनी जो है टॉप फाइव में आती है, किसमें, डाटा इंटेलिजेंस कंपनी के लिस्ट में टॉप फाइव में से कंपनी आती है। और ये ग्लोबली, समझ रहे हो, ग्लोबली ये टॉप फाइव में आती है। तो हाँ, मार्केट लीडर है कुछ हद तक, आप ये कह सकते हो।
एसेट लाइट business model, तो एसेट लाइट business model का मतलब क्या है कि operates a software as a service, ठीक है, और सॉफ्टवेयर बेस्ड प्लेटफॉर्म है और that scanned over इतना मिलियन वेब डोमेन्स, वही चीज़ लिखा हुआ है कि कितने वेब डोमेन्स हुए हैं, कितने प्रोफाइल्स हुए हैं, कितने फीड्स हुए हैं, यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। डेटा ऑफरिंग, तो यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या डेटा ऑफर होता है। तो देखो, Tracxn offers customers private company data for deal, deal sourcing, identifying M and A targets, deal diligence analysis and tracking emerging themes across industries and market among the other users through their subscription based platform. तो ये किससे होता है? सब्सक्रिप्शन बेस्ड, बेस्ड प्लेटफॉर्म से होता है और ट्रैक्शन। और they launch their platform in 2015 with a focus on the global emerging technology sector, uh, providing users with detailed profile of companies including detailed information on funding rounds and acquisition related information, taxonomy and market maps, global competitor, uh, benchmarking, financial information. मतलब कंपनी को ये ट्रैक करती है, ठीक है। अगर आप टोटल समझोगे, इन शॉर्ट समझोगे, कंपनी को ये ट्रैक करती है, कंपनी को बताती है कि ये ऐसा है, वो वैसा है, एक्विजिशन रिलेटेड इंफॉर्मेशन देती है, फंडिंग राउंड्स के बारे में बताती है, टैक्सोनॉमी के बारे में बताती है, मार्केट मैप्स के बारे में बताती है, ग्लोबल कंपटीशन के बारे में बताती है, कंपटीटर, उसके जो कंपटीटर है उनकी बेंचमार्किंग के बारे में बताती है कि कंपटीटर कहाँ खड़ा है, क्या बेंचमार्क्स है उसके। साथ में फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन देती है, वैल्यूएशन बताती है, कैपिटलाइजेशन टेबल्स बताती है, एम्प्लॉय काउंट बताती है। मतलब आप कह सकते हो कंपनी को ये ट्रैक करती है, कंपनी को ये एनालाइज करती है, कंपनी को बताती है। और ये स्टार्टिंग के लाइन में भी एक्चुअली लिखा हुआ था कि क्या करती है, feature allow the customers to source and track companies, ठीक है। मतलब क्या करती है, सोर्स करती है, ट्रैक करती है कंपनीज को across sector and geographies to address their requirements, और uh, उसको ट्रैक करके एनालाइज करके उनको बताती है कि उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, क्या चीज़ें हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ें उनको बताती है ये सब एनालाइज करके। तो क्या-क्या डेटा वो देती है वो यहाँ पे बताया गया, चाहो तो आप एक बार पॉज करके देख सकते हो। ऑपरेट, ऑपरेशनल मैट्रिक्स, तो कंपनी जो है, uh, कितना 1.8 मिलियन कंपनीज को अप्रोक्सीमेटली, uh, uh, जो है one thousand two twelve hundred added every day, ठीक है, और, uh, कवर्स 2000 फीड्स, ठीक है। मतलब यहाँ पे डेटा दिया हुआ है कि क्या कितना ये मतलब इसके ऑपरेशंस कैसे कैसे कितने चल रहे हैं वो सब कुछ, ठीक है। कस्टमर क्लासिफिकेशन देखो, सबसे पहला कौन सा है, private market investor and investment banks, ठीक है। उसको ये क्या करती है, वही चीज़ है कि, अ, आप यहाँ पे रीड करोगे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे, अ, private, uh, market, uh, investors such as venture capital and private equity firms and investment banks rely on the company's platform on inter alia deal sourcing, diligence, market intelligence. Certain of their customers in the segment include, मतलब अब कस्टमर्स के बारे में बताया जा रहा है कि कौन-कौन से कस्टमर्स हैं, जैसे यहाँ पे एसल मैनेजमेंट इंडिया एलएलपी, ठीक है, अर्तिमन, अ, वेंचर्स, ग्रोएक्स वेंचर्स फंड, अ, ये एलिवेशन, मतलब जो भी है नाम आप रीड कर लेना। कॉर्पोरेट्स में क्या काम है, मतलब कंपनीज में अब क्या काम है, तो देख सकते हो Tracxn Alto Tracxn also caters a number of corporate development, investment and innovation teams uh, at organizations such as Unilever Industries Private Limited, Wipro Limited, uh, uh, Lizil Corporation, Yamaha Motor Solution, and that use their platform uh, that use their platform for their uh, वही inter alia, then M&A activity, strategic investment decision, purchase decision, partner selection, ये सब कुछ है। मतलब आप सीधा समझो यार, ये जो है कंपनी एनालाइज करती है, बताती है कंपनी आप ये करो, आप ये कर सकते हो, ये चीज़ आपके लिए सही होगा, ये बेटर होगा, यही सब आप समझ लो। आगे अदर्स में जो है और भी चीज़ें रीड कर लेना, जैसे ये जो है their platform is also used by government agencies, government banks, academic institution, startup accelerators, मतलब इन सबसे इन ये सब भी यूज़ करते हैं Tracxn Technologies को, ये बताया जा रहा है। क्लाइंट्स के बारे में अगर आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा देख सकते हो, डाइवर्स कस्टमर्स के बारे में अगर आप चाहो यहाँ पे देख सकते हो, आईपीओ के बारे में चाहो तो देख सकते हो, पॉज करके देख लेना, ठीक है। मैं आगे बढ़ूंगा। ये जो है इसका वेबसाइट है एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे तो वही चीज़ लिखा हुआ है, technology plus human in loop for deal discovery, और यहाँ पे वही सब लिखा हुआ है कि 1.4 मिलियन प्लस एंटिटीज है, private companies from unfunded to seed to unicorn, world wide coverage 1800 feeds plus 40,000 plus taxonomies, 1200 daily additions, ठीक है, 550 प्लस डोमेन्स स्कैंड, ठीक है, ये सब काम करती है। आवर ऑफरिंग्स देख सकते हो, पहले comprehensive startup database, sourcing and deal discovery, company due diligence, ठीक है, जैसे कंपनी का ड्यू डिलीजेंस में क्या होगा, वैल्यूएशन एंड कैप, कैप टेबल्स, ठीक है, देन यहाँ पे revenue and financials, employee count, instant competitors, मतलब कंपटीशन क्या है, कौन है, यही सब कुछ। बाकी और भी है यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे enterprise grade support, live chat, WhatsApp, email, ये सब भी ये सपोर्ट करती है, और A P Is, then in depth tracking, ठीक है, ये सब भी आप देख सकते हो। बाकी और भी यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई हैं, कितने एंटिटीज़ है, कितने फंडेड है, ये वो, ठीक है, चाहो तो आप देख सकते हो। इन सबको भी आप चाहो तो देख सकते हो, जैसे सेक्टर्स, वेब्स, स्टार्टअप, एल्यूमिनाई, ये सब। और ठीक है यार, ज़्यादा कुछ है भी नहीं इसमें, ठीक है, वेबसाइट पे उतना कुछ नहीं है। बाकी अगर आप यहाँ देखोगे, मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको दिखा दूँ, जैसे कि सबसे पहले तो यार मैं नीचे जाऊँ, क्योंकि इसका जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन है ये काफ़ी ज़्यादा लंबा चौड़ा है, मतलब 45 पेजेस का इसका इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन है। कंपनीज का लगभग 18 पेज में ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले अगर आप देखोगे global customer base, 70% international revenue, ठीक है, मतलब अगर आप देखोगे इंटरनेशनल रेवेन्यू जो है 68% है, इंडियन रेवेन्यू जो है वो वही माइनस करके देख लो अराउंड 32% के आसपास है। तो वही चीज़ है कि यहाँ पे ऊपर नीचे अगर आप देखोगे, ऊपर नीचे लगा लो तो 70% जो है रेवेन्यू बाहर से आता है, मतलब यहाँ पे जो कंपनी काम करती है वो बाहर की कंपनीज में मेनली काम करती है। कस्टमर स्पैन 50 कंट्रीज में, मतलब 50 से भी ज़्यादा कंट्रीज में है, आप डॉट्स के हिसाब से ये देख सकते हो। एंड टॉप 5 जो कस्टमर अकाउंट्स है, मतलब टॉप 5 जो है वो कौन कौन से है, इंडिया है, यूएस है, सिंगापुर है, यूके है, जर्मनी है। तो ये टॉप 5 कंट्रीज बाय कस्टमर अकाउंट्स, मतलब कस्टमर के अकाउंट्स के हिसाब से अगर बात करें तो यहाँ पे टॉप फाइव कंट्रीज में जो है इंडिया आता है, यूएस आता है, सिंगापुर, यूके एंड जर्मनी आता है। आगे बात करते हैं और आगे यहाँ पे आप देख सकते हो डाइवर्स कस्टमर बेस, ठीक है। जैसे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में ये सब है, जैसे investment banking, private equity, venture capital, family offices, ये वो, ठीक है। अगर आप कॉर्पोरेट में देखोगे ये सब कॉर्पोरेट कंपनीज है, ठीक है, जैसे digital transformation consulting, corporate venue capital, venture capital companies, M and A teams, और गवर्नमेंट में जो है गवर्नमेंट एजेंसीज एंड यूनिवर्सिटीज आती है। तो यहाँ पे जो है कस्टमर बेस बताया जा रहा है कि कहाँ कहाँ के कस्टमर्स यहाँ पे आते हैं। Generative AI and potential use का अगर आप चाहो तो देख सकते हो। बिजनेस ओवरव्यू में कुछ खास तो नहीं, बट ठीक है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है। आगे बढ़ते हैं एंड ये profit and loss statement, इसके बारे में तो बात करेंगे ही। तो कुछ खास इसमें था नहीं, बस वो ग्लोबल वाला था कि इसका जो बिजनेस है वो अराउंड थर्टी परसेंट के आसपास इंडिया से आता है, बाकी तो मैंने आपको बता दिया कहाँ से कितना आता है। तो बिजनेस आपने समझ लिया होगा, वैसे भी IT company है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं, सबसे पहले इसके क्वार्टर्स में चलते हैं। क्वार्टर्स में चलेंगे तो यार सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने मिलेगा मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। कंपेयर करते हैं तो सेल्स ग्रो हुआ है 17 से 20 हो चुका है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट जीरो था, एक करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ है, अच्छी बात है। मार्जिन जो है वो माइनस वन परसेंट था, उससे बढ़ करके तीन परसेंट हुआ है, अच्छी बात है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो जीरो था और अभी ये जो है वन हो चुका है, ठीक है। नेट प्रॉफिट जीरो था और अभी ये बढ़ करके ट्वेंटी फोर हो चुका है। और ये क्यों हुआ है तो टैक्स के वजह से ये हुआ है और कुछ रीजन के वजह से नहीं है। अगर आप इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे तो ही सही रहेगा, एक करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ही आप इसमें देखो, या फिर आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी देख सकते हो, वो भी एक करोड़ का ही है, ठीक है। <coughs> सॉरी, आगे बढ़ते हैं, profit and loss statement में जाते हैं। तो अगर आप देखोगे तो हमारे पास ज़्यादा डेटा अवेलेबल नहीं है, छः साल का ही डेटा अवेलेबल है। बट अगर आप छः साल का भी डेटा देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा छः साल में से जो चार पाँच साल है उसमें कंपनी लॉस कर रही थी एंड इस साल मार्च 23 में कंपनी ने प्रॉफिट करके दिखाया है। मतलब कंपनी एक्चुअली एक टर्न अराउंड कंपनी है, ठीक है। टर्न अराउंड कंपनी का मतलब क्या होता है? टर्न अराउंड मतलब जो नेगेटिव मतलब नेगेटिव प्रॉफिट था, मतलब लॉस था, उससे प्रॉफिट में आ जाए, इसको टर्न अराउंड कहते हैं। तो टर्न अराउंड कंपनी है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो वही चीज़ है, कंपाउंडेड सेल्स देख लो, क्योंकि क्योंकि देखो टर्न अराउंड कंपनी है तो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ तो आपको बहुत बहुत देखने मिलेगा, ठीक है। तो मैं इसे इग्नोर करता हूँ इस बार के लिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि टर्न अराउंड कंपनी है, यहाँ पे एक्चुअल कंपनी लॉस कर रही है, ठीक है। और उसमें अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे आप देख सकते हो, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे ये वाला तीन हजार, ये एक्चुअल क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो है कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है, इसी वजह से। तो इसी वजह से मैं जो है इसको इग्नोर कर रहा हूँ, इसको मैं हर वीडियो में ही इग्नोर करता हूँ। अगर आप देखोगे यहाँ पे सेल्स ग्रोथ, तो यहाँ पे सेल्स ग्रोथ जो है वो यहाँ पे तेईस, अट्ठाईस, तेईस मतलब जो सेल्स ग्रोथ है वो मोटे मोटे तौर पे मैं कहूँगा अच्छा है, ठीक है, कोई बुरा नहीं है sales growth, sales growth is good. मैं गुड भी नहीं वेरी गुड कहूँगा, सेल्स ग्रोथ काफ़ी अच्छा है, बट हाँ कंसिस्टेंट रहे तो बहुत अच्छी बात होगी, कंसिस्टेंट नहीं होगा तो दिक्कत होगी। आरओई की बात करें तो आरओई देखो यार, तीन साल का आरओई यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, क्यों नहीं लिखा हुआ है भैया, गेस करो। देखो यार मैं बताऊं, कमेंट करके बताओ कि आरओई यहाँ पे क्यों नहीं लिखा हुआ है। तो होप आपने वीडियो पॉज करके यहाँ पे कमेंट कर दिया होगा कि यहाँ पे जबकि हमारे पास छह साल का डेटा अवेलेबल है तो फिर भी यहाँ पे पाँच साल और तीन साल का आरओई यहाँ पे क्यों नहीं लिखा। तीन साल का आरओई तो लिखना चाहिए था यार, तीन साल क्या उससे ज्यादा साल हमारे पास अवेलेबल है, तो यहाँ पे आरओई क्यों नहीं लिखा हुआ है जबकि हमारे पास तीन साल और पांच साल दोनों का ही डेटा अवेलेबल है। यहाँ पे कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ लिख दिया गया है बट आरओई क्यों नहीं है। ओके, सो मेरे हिसाब से आपने वीडियो पॉज करके अभी तक लिख दिया होगा, तो मैं आपको रीजन बता देता हूँ। सिंपल है यार, यहाँ पे कंपनी लॉस कर रही थी और कंपनी अगर लॉस कर रही होती है तो उसका आरओई कैसे निकलेगा। आरओई मतलब क्या होता है, रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब इक्विटी पे रिटर्न कितना है। रिटर्न तब आएगा जब आप पैसे कमाओगे, जब आप प्रॉफिट में आओगे। प्रॉफिट नहीं होगा तो रिटर्न नहीं आएगा और इसी वजह से यहाँ पे आरओई नहीं है। बहुत लोगों ने पता भी लगा लिया होगा यार, सिंपल सा चीज़ है, बट हाँ ये चीज़ें आपको थोड़ी सी समझनी होती है, आप कंफ्यूजन में ना पड़ जाओ, इसका आरओई निकालो निकालो, क्या करो क्या करो, वो सब कुछ नहीं करना है, आराम से बैठना है, देखना है कंपनी अगर प्रॉफिटेबल है तो ही आरओई आएगा। और इस बार कंपनी जो है प्रॉफिटेबल आई थी तो इसी वजह से आरओई 71% का आया है। तो ठीक है यार, आ, मतलब यहाँ पे आरओई जो है ठीक है, मतलब लेकिन आ, वही बा, वही बात है कि अभी कंपनी प्रॉफिट में जस्ट आई है तो इसी वजह से मैं कुछ आरओई के बारे में कहूंगा नहीं, ठीक है। और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ तो मैंने फिलहाल हटा ही दिया है, कंपनी को आपको देखना होगा थोड़ा सा, ठीक है, जिन्होंने कमेंट किया है। ठीक है यार, आप अगर इन्वेस्टेड हो बहुत अच्छी बात है, बट यहाँ पे आप थोड़ा ऑब्जर्वेशन में रखना, कंपनी को छोड़ मत देना, भूल मत जाना, कंपनी को याद रखना। क्यों? क्योंकि आपको हमेशा इसका ट्रैक करते रहना होगा, क्या कंपनी प्रॉफिटेबल है, क्या कंपनी प्रॉफिट ला रही है, और देखना होगा आपको अगर प्रॉफिट आ रहा है तो आरओई कितना है, ठीक है। तीन साल का पाँच साल का जब डेटा आ जाएगा तब आपको देखना है आरओई कितना है, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ तो आपको देखना ही है, तो ये सब चीज़ आपको देखना है, ठीक है। फिलहाल देखो एक ईयर का तो 71 आ गया, वो यहाँ पे वो अलग बात है, ठीक है, लेकिन आपको ऑब्जर्व करके देखना है कि कंपनी अगर 25 या 20 के भी ऊपर आरओई मेंटेन कर रही है तो अच्छी बात है, 25 के ऊपर करे तो बहुत अच्छी बात है। और सेल्स अगर इसी तरह से मेंटेन रहे 23, 25, 28 इसी के आसपास रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, 23, 22 इस तरह से भी रहता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ बात होनी चाहिए कि ये मेंटेन करे। अब जैसे देखो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सेल्स जो है 28 33 फिर 37, 44, 63, 78, तो ये कंसिस्टेंट ग्रोथ जो है ये अगर कंटिन्यू रहेगा तो कंपनी डेफिनेटली अच्छा करेगी, लेकिन हाँ कभी-कभी कंटिन्यू रहना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। खैर आगे बढ़ते हैं, बैलेंस शीट के बारे में बात करते हैं। रिजर्व्स देखोगे कंपनी के पास तो पहले तो नेगेटिव रिजर्व्स थे, अभी 50 करोड़ के रिजर्व्स कंपनी के पास आए हैं, थोड़े कम है रिजर्व्स मेरे हिसाब से, जैसे कंपनी है थोड़ा और रिजर्व्स होना चाहिए था।
बट uh, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप सी डब्ल्यू I P देखोगे कोई भी सी डब्ल्यू I P नहीं है। अगर आप बोरिंग्स देखोगे कोई भी कंपनी ने बोरिंग्स नहीं लिया है। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, मेरे हिसाब से कंपनी आगे जा करके बोरिंग ले सकती है। जब कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाए, जब कंपनी प्रॉफिट पे थोड़ा स्टेबल हो जाए, जब कंपनी का आर आने लगे, तो कंपनी जो है बोरिंग्स ले सकती है और अच्छे खासे बोरिंग्स ले सकती है। हो सकता है कंपनी 100 करोड़ 50 करोड़ के बोरिंग्स ले ले एंड आपका जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 1.06, 1 पॉइंट के भी ऊपर चला जाए, तो उस केस में आप डरना नहीं। ये नहीं कि भाई कंपनी का तो डेट टू इक्विटी बहुत ज़्यादा हो गया, ऐसा नहीं है। छोटी कंपनी है, कंपनी को पैसे चाहिए होंगे ग्रो करने के लिए, और अगर कंपनी पैसे नहीं लेगी ग्रो करने के लिए तो कंपनी ग्रो नहीं कर पाएगी। इसीलिए मैं पहले से ही बोल देता हूँ कि लोन कंपनी को लेना ज़रूरी है। अगर कंपनी लोन लेगी तो जल्दी ग्रो कर पाएगी। तो इसी वजह से लोन अगर कंपनी लेना स्टार्ट करती है तो डर मत जाना कि भाई लोन लिया, अगले अगले बार देखोगे अगले क्वार्टर में भाई लोन बढ़ा दिया, अगले साल देखोगे भाई और लोन बढ़ा दिया, तो डरना नहीं इस चीज़ से। आगे बात करते हैं। तो देखो यार एक बार मैं कैश फ्लो के बारे में बात कर लेता हूँ। अगर आप देखोगे यहाँ पे मार्च 22 में कैश फ्लो पॉजिटिव था, ठीक है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का, ऑपरेशंस का कैश फ्लो जो है, कैश फ्रॉम ऑपरेशंस जो है वो पॉजिटिव था, इस बार भी पॉजिटिव है। अब देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है, यहाँ पे जो है पॉजिटिव तो है, ठीक है, तो मुझे लगता है, ठीक है, ऐसा मैं आ, मुझे कैश फ्लो देख करके लग रहा है ऐसा कि यहाँ पे जो है कंपनी फिर से लॉस में नहीं जाएगी, ठीक है, कंपनी फिर से लॉस में नहीं जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है। बट वही एट द सेम टाइम अगर कंपनी फिर से लॉस में जाती है तो आपको कैश फ्लो देखना है। कैश फ्लो में अगर ऑपरेटिंग एक्टिविटी जो है पॉजिटिव है, जैसे यहाँ पे देखो पिछले साल पॉजिटिव आया था, इस साल पॉजिटिव आया, तो उसी तरह से अगर पॉजिटिव जो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी या कैश फ्रॉम ऑपरेशंस जो है वो अगर पॉजिटिव है, इसका मतलब कंपनी टर्न अराउंड कर जाएगी। अगर एक एक साल फिर से लॉस करती है तो अगले साल कंपनी फिर से प्रॉफिट दिखाएगी, टर्न अराउंड कर जाएगी। बट अगर कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी इस तरह से फिर से नेगेटिव हो जाता है तो फिर मेरे हिसाब से यहाँ पे या तो आपको वेट करना है या तो आप एग्जिट कर दो, क्योंकि कंपनी लॉस करने वाली है। कंपनी का ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखो, ऑपरेटिंग एक्टिविटी अगर पॉजिटिव है, कंपनी जो है या तो इस इस साल इस या तो अगले साल जो है वो पॉजिटिव में आ ही जाएगी, नेट प्रॉफिट जो है बढ़ जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। खैर कभी और बात करेंगे कैश फ्लो के बारे में और डिटेल में, फिलहाल तो आ जाते हैं shareholding pattern पे। तो देखो यार shareholding pattern एक ऐसी चीज़ है जो मुझे पसंद नहीं आई इस कंपनी में, मतलब बिल्कुल पसंद नहीं आया shareholding pattern, सीधी बात है। आ, क्यों पसंद नहीं आया? प्रमोटर का शेयर होल्डिंग इतना कम, माइक्रो कैप कंपनी में प्रमोटर का शेयर होल्डिंग ही सब कुछ होता है, ठीक है। यहाँ पे हाँ मैं मानता हूँ कि डी I Is बहुत ज़्यादा है, मैं मानता हूँ कि एफ I Is भी यहाँ पे हैं, लेकिन जो भी है स्मॉल कैप या माइक्रो कैप कंपनी में जो प्रमोटर होल्डिंग है वो मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। 65 के ऊपर अगर प्रमोटर होल्डिंग होता है स्मॉल कैप का, फिर फिर भी मैं कहता हूँ ओके है, और अगर 70 के ऊपर होता है तो मैं कहता हूँ चलो अच्छा है। और ये तो माइक्रो कैप है, इसका अगर 70 65 यहाँ पे नहीं आया तो भाई तो तो भाई मेरे लिए तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। खैर प्रमोटर होल्डिंग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। एफ I Is यहाँ पे है बट थोड़ा सेलिंग इन्होंने किया है, ठीक है चलो। डी I Is भी यहाँ पे है, इन्होंने भी थोड़ा सेलिंग किया है, चलो ठीक है। और यहाँ पे पब्लिक भी है, पब्लिक अगर आप बोलोगे यार पब्लिक तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे पब्लिक ने जो है कुछ जो है एच एन आई से हैं, कुछ फंड्स हैं। तो अगर आप देखोगे जोड़ करके मैं एवरेजली जोड़ता हूँ eleven plus five sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, around ऊपर नीचे लगा लो ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास जो है यहाँ पे शेयर होल्डिंग ट्वेंटी सिक्स परसेंट जो है इनके पास है। बाकी कितना बचा, बाकी बचा थर्टीन परसेंट, तो थर्टीन परसेंट जो है रिटेल इन्वेस्टर के पास है। तो रिटेल इन्वेस्टर के पास अच्छा शेयर होल्डिंग है, कम शेयर होल्डिंग है, कोई दिक्कत नहीं है, पब्लिक भी ठीक है, डी I Is भी ठीक है, एफ I Is भी ठीक है, बट मुझे जो दिक्कत है वो प्रोमोटर्स में दिक्कत है। मैं ये नहीं कह रहा यार, समझो इस चीज़ को, मैं ये नहीं कह रहा कि प्रोमोटर्स में दिक्कत है इसका मतलब कि मैनेजमेंट खराब है, मैनेजमेंट बेच करके निकल जाएगी, मैनेजमेंट जो है पब्लिक पे चिपका देगी शेयर्स में, ये बिल्कुल नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि प्रोमोटर का होल्डिंग कम है एंड अगर प्रोमोटर का होल्डिंग ज़्यादा होता है, देखो होल्डिंग ज़्यादा होने का मतलब क्या है, इस टाइम पे जो है आपको इस कंपनी में डी I Is मिल रहा है बट इस टाइम पे आपको डी I Is नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसमें आपको प्रोमोटर होल्डिंग ही हेल्प करेगा। अगर प्रोमोटर होल्डिंग ही नहीं रहेगा, इसका मतलब क्या कि प्रोमोटर को अपने ही शेयर पे विश्वास नहीं है, अपने ही शेयर पे अगर अपने ही कंपनी पे उन्हें विश्वास नहीं है तो फिर हम कैसे विश्वास कर लें, ठीक है। तो वही चीज़ है प्रोमोटर होल्डिंग देखने का मतलब। एंड मुझे इसका प्रोमोटर होल्डिंग अच्छा नहीं लगा। अगर मैं कंपनी के फंडामेंटल से आगे बढ़ूँ, फंडामेंटल के बारे में काफ़ी बातें हो गई, अगर मैं टेक्निकल्स के ऊपर जाऊँ तो यहाँ पे देखोगे तो मेरे हिसाब से ये कंपनी बाइंग जोन में नहीं है, ठीक है। कंपनी का बाइंग जोन ये था, ठीक है। कंपनी का बाइंग जोन कुछ हद तक ये था। अगर कंपनी, मैं आपको बताता हूँ, देखो अगर आपको आ, ऐसा है कि यार मुझे तो इसमें पोजीशन बनाना ही है, कुछ भी कर लो मुझे बनाना ही है पोजीशन, तो आप एक काम कर सकते हो, जब ये थोड़ा नीचे आए अराउंड 84 के आसपास आए तो आप जा सकते हो। और अगर और नीचे आता है एंड इसके आसपास आ जाता है, 80 के आसपास आ जाता है, तो और अच्छी बात होगी आपके लिए। बट कंपनी आ सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ, लेकिन इस जोन में कंपनी नहीं आ सकती मेरे हिसाब से। ये जोन जा चुका है, यहाँ पे कंपनी मेरे हिसाब से नहीं आ सकती, आती है तो बहुत अच्छी बात है, बट हाँ आप जो है एक बार यहाँ थोड़ा कर लेना एंड एवरेज डाउन अगर कर सको तो यहाँ कर लेना। रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा, ना जिन्होंने कमेंट किया उनको रिकमेंडेशन दे रहा हूँ, ना मैं व्यूअर्स व्यूअर्स को रिकमेंडेशन दे रहा हूँ। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है, सपोर्ट पे बाइंग होती है एंड यहाँ पे ऑप्शंस हैं आपके पास, बाकी मैंने आपको दिखाई दिया है बना करके। रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, अपने रिसर्च के हिसाब से, अपने ड्यू डिलीजेंस के हिसाब से यहाँ पे जाना। और अभी अगर ये जहाँ पे आप मुझसे पूछोगे अभी का क्या हालत है, तो मेरे हिसाब से हो सकता है थोड़ा फंसे, ठीक है, हो सकता है थोड़ा यहाँ पे फंसे, थोड़ा ऊपर जाए, थोड़ा नीचे आए, हो सकता है ऐसा। और नीचे आने का चांस भी है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है एंड इस नॉइज़ के वजह से मेरे हिसाब से थोड़ा रिजेक्शन इसे मिल सकता है। एंड बाकी तो आप समझ ही गए, ठीक है। एंड करते हैं वीडियो को। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना।
एट द एंड मैं आपको दो तीन ज्ञान की बात बताता हूँ इंपॉर्टेंट, ठीक है। सबसे पहला तो यार एज यूजुअल कोई रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। दूसरी बात कि माइक्रो कैप कंपनी है एंड माइक्रो कैप का मतलब रिस्क जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा। ये कंपनी कब जो है 80 से 40 हो जाएगी आपको पता नहीं चलेगा, कब 80 से 60 हो जाएगी आपको पता नहीं चलेगा, वैसे ही कब ये 80 से 100 120 हो जाएगी आपको पता नहीं चलेगा। तो माइक्रो कैप कंपनी है, बहुत रिस्की कंपनी है, थोड़ा देख करके ही जाना सही होता है। एंड मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, लॉन्ग टर्म के लिए ही सोच करके जाना, शॉर्ट टर्म यहाँ पे सोचना नहीं कि ब्रेकआउट पे मैं ट्रेड करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, शॉर्ट टर्म देखना मत। जाना है तो लॉन्ग टर्म का व्यू मारो, पाँच साल छः साल का व्यू लेकर के चलो तभी सही होगा। और उससे अगर आप एक दो साल का भी व्यू ले रहे हो तो मेरे हिसाब से कुछ फ़ायदा नहीं होगा, फिर आप बहुत रिस्क ले रहे हो। तो बस यार इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। बाकी अगर आपको और भी आ, किसी आ, के बारे में कोई स्टॉक के बारे में एनालिसिस चाहिए तो वीडियो चाहिए, कमेंट कर देना बस यार कि इस स्टॉक के बारे में वीडियो चाहिए, मैं बना दूंगा। एंड इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। जय हिंद एंड thanks for watching.